आज की ये वीडियो माइक्रोसॉप एक्सेस की है और एक्सेस के इस वीडियो में हमारे पास एक व्यूवर है हमारे जो वाच करते हैं हमारे वीडियो को उन्होंने कॉमेंट किया है दीपक शर्मा नाम इनका और इन्होंने मेरी टी लुक अप फंक्शन की जो वीडियो तो मैं आपको दिखाता हूँ मैंने भी एक ऐसाई फॉर्म बनाया हुआ है जो आपके वीडियो में था अब यह दिखे यह टेबल है और इस टेबल में एक डिटर टाइप लिया हुआ है बाकी सारी चीजे आप देख सकते हैं यहाँ पर मैं इसको डिजाइन जूपर लेके द लिए है उसके बाद एक फॉर्म डिजाइन आप यहां से क्रियेट से जाके करते हैं मैंने फॉर्म विजर्ट से लिया है यह वह फॉर्म है मैं इसे दिखाता हूँ पर ओपन करके तो देखे यह वह फॉर्म है अब इसमें थर्ड रिकॉर्ड पे हैं हम ठीक है और एक बटन है वह आटमेटिक सेव होती रहती है कैसे आई यह दिखाता हूँ यहां पर जैसे समझाने के लिए एक्जांपल के लिए आईडी रख लेता हूँ और यहां पर नेम करता हूँ और यहां पर कर देता हूं एड्रेस ठीक है तो यहां शिटी कर देता हूं शिटी कर दिया तो यह करके और आपको सेव पे नहीं क्लिक करना है यह और इसको ओपन करते हैं तो देखे यह डेटा हमने सेव नहीं किया लेकिन यह और यह पूरी वीडियो में बताँगा ठीक है अब यह जो टेबल उपर आ रही इसको हटा देंगे इसका कोई मतलब नहीं है अब क्या करना इसको ऊपर कर लेंगे थोड़ा सा और यहां से थोड़ा सा इसको नीचे दरेंगे अब यहां से वीडियो पर क्लिक करेंगे यह इस तरीके का दिखाएज़ेगा हमें यहां पे एक बटन बनाना है तो बटन कैसे बनाएंगे अच्छा एक्सेस में डेटा आटोमेटिक सेव होता रहता है यह तो मैंने अभी आ करना हैँएंगे तो यह बटन का है क्लिक करते हैं और यहां से इसको ड्रेक खरवा लेकि यह बेस्ट तो हमें इस विंडू की जरवत नहीं है हम इसको कस्टम करेंगे UX यहां पर इस 참रांब इसे हटा यह थूड़ा नहीं है तो यहां पे रखकर के कर सरकों और कहां जाना है हमें आधर सोले रिंडो पर जाना है और इसको एक नाम देंगे ढखेना में जुक्त loro प्रेस्स कशितैकर यहां Minayus सब्सक्राइब यहां तक बात समझ में आई होगी देखे आगे क्या करना है यहां पर और यहां से चूज कर लिजगा इवेंट प्रोसीजर और प्लिक कर दिजगा यहां थ्री डॉट्स पर क्लिक करेंगे यह बड़ी से विंडो ओपन हो जाएगी देख सकते हैं यह विंडो क option explicit option explicit ठेक है अब यह option explicit की spelling आप गलत मत कीजेगा ठेक है और यहां पर लिखेगा डिम देम कमंड काफी ज्यादा यूज किया जाता है आपर a save करिएगा a save क्या लिखना है a save dim a save जिस तरीके से बता रहा हूं उसी को किवल follow करना है ठेक है यहां पर लिखेगा as और यहां लि किजेगा और enter करके क्या करना है हमें यह जो boolean आ रहा है इस पर double click कर देगा और यहां पर आना है आपको यहां पर एंटर करके ठीक है जैसे नीचे आते हैं तो यहां पर देना है फिर से वापी से क्या देंगे यहां पर लिखेंगे a save a save देदिया is equal to true यहां पर records रिकॉर्ड्स रिकॉर्ड्स सक्सेस्पुली एफ यू डबल पी डबल एस फ यू डबल एलवाई इसको डबंटेट कॉमा के अंदर रखना है ठीक है उसके बाद क्या करना है यहां पर लिखना है प्राइबेट जिस तरीके से मैं लिख रहा हूं ठीक है ध्यान दीजेगा यहां पर इस तरीके से लिखना है प्राइबेट एफ ओ अर्य जा यहां पर लिखने इस अंदर्स्कोर लगाहिए गा बिफोर वी एकलिए अपदेट यू पी डड़ाट टेओ अपदेट चैंसल एज इंटीजर करें यहां पर लिखेगा इट थीएंट तो रहें पहुत और यहां लिखेगा के अस और यहां पे फॉल्स रखेगा एकर फॉल्स हो तब यहां लिखेगा देन फॉल्स के कंडिशन में क्या होगा यहां पर हम एक और देंगे cancel cancel is equal to true करेंगे ठीक है TRU is true हो जाएगा तो cancel equal to true हो जाएगा और फिर last में from form और यहां लगा यह underscore current कि यहां पर a save is equal to false कर लिजेगा और एंड सब कर लिजेगा ठीक है एक चीज़ और आपको ध्यान देनी है coding करते हैं उपर यह message box करेंगा यहां पर गलती हो गई थी हमते MSZ box करना है आपको ठीक है और इसको सीधा छुरिया एक और नाम आया हुआ है ठीक है तो यहां पर देख सकते हैं यह फूल पांच नाम है ठीक है यह देक सकते हैं यह ऒं से सुरू वा यह दूसरा किसे अब हैं चनितā्या कोई laughs नहीं है तो अगर मैं यहां पर सूरिया लिखता हूँ या कोई और नाम लिखता हूँ जिसे रितेश लिख देता हूँ एक नाम यह रितेश लिख दिया और यहां पर कर देता हूँ देवरिया कर देता हूँ तो यह देवरिया कर दिया अब मैं इसको सेव नहीं कर रहा हूँ ठीक है ध्यान देजे का सेव नहीं कर रहा हूं लेकिन पहले तो सेव हो जाता था लेकिन अब सेव नहीं होगा तो देखें यहां पर इसको close कर दिया सीधा close कर दिया अब इसको open करते हैं देखते हैं रितेश नाम आया है या नहीं आया है तो यहां पर देख सकते हैं कहीं भी आपको रिटेश नहीं दिखाए देगा यह रिखे यह सुरिया है सुराया है और श्याम है और यहां पर राम है बाकी रिटेश तो नहीं आया लेकिन क्या होगा अगर से पे क्लिक कर दें तो आए देखते हैं यहां पर यहां पर नियू न है कि उससे होई होगा फिके तो इस तरह से कर सकते हैं टिक है झाफ नne आई को बाद समझ में आ गई होगी आपकी फ्रॉब्लम हो जाईग ley petite यह ट्रवाक। इस तंब झाल झाल झाल